इस question में हमें पता लगाना है यह जो statement है मेरी, यह सही है या नहीं, correct है या नहीं, यहाँ पर यह जो symbol होता है, यह belongs to को होता है, यानि 3,4 जो मेरा set है, यह मेरा अगर a के अंदर है, is an element of a, तो यह statement correct है, नहीं तो नहीं, यहाँ पर हम यह bracket 3,4 को मैं x माल लेता हूं, तो मेरा set a क्या हो जाएगा, 1,2 यह bracket 3,4 को x माल लिया, x5 कुछ ऐसे, अब अगर यह मेरा 3,4 belongs to a है, इसका मतलब x मेरा belongs to a है, यानि x मेरा set a के अंदर है, जो की है, यानि यह statement जो है, वो correct है,